नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे YouTube channel banking locha में। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मोबाइल पर पासबुक कैसे बनाते हैं। आज मैं आपको बताता हूँ कि सैलरी अकाउंट अगर बैंक में खोला जाए तो उसके क्या फ़ायदे हैं। देखो दोस्तों, सैलरी अकाउंट उन्हीं लोगों के खुलते हैं जो सैलराइड होते हैं और किसी फर्म में या किसी कंपनी में या किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम करते हैं। सैलरी अकाउंट एक नहीं खुलता, कम से कम 20 एम्प्लॉय होने बहुत ज़रूरी है, उन्हीं का सैलरी अकाउंट खुलता है। तो दोस्तों, अब बताते हैं सैलरी अकाउंट के क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले हम सैलरी अकाउंट में फ़ायदा जो होता है वो ज़ीरो बैलेंस तक हम उस सैलरी अकाउंट को रख सकते हैं और उसमें कोई चार्ज नहीं लगता। सबसे पहला फ़ायदा। बाकी के ऑर्डिनरी अकाउंट में अगर हम ज़ीरो बैलेंस कर देते हैं तो हमारा चार्ज लगता है। दूसरा फ़ायदा है कि सैलरी अकाउंट में हमें कार्ड, चेकबुक और ये सब फ्री मिलते हैं। कैसे मिलते हैं ये आपको बताता हूँ। सैलरी अकाउंट चार तरीके के होते हैं। सबसे पहला अकाउंट होता है ordinary salary account. Ordinary ordinary salary account में सिर्फ चेकबुक, दो चेकबुक फ्री मिलती हैं एक वर्ष में, और आप उसमें ज़ीरो बैलेंस भी कर लेंगे तो आपको चार्ज नहीं लगता। एटीएम कार्ड आपको मिलेगा, लेकिन एक वर्ष में एक बार आपका उसमें चार्ज लगेगा। दूसरा होता है classic salary account. Classic salary account में आपको एटीएम, चेकबुक, डिमांड ड्राफ्ट और पे ऑर्डर ये सब आपको फ्री मिलते हैं। यानी आप कोई ड्राफ्ट बनवाएँगे तो आपको चार्ज नहीं लगेगा। चेकबुक लेंगे तो उसमें चार्ज नहीं लगता। एटीएम कार्ड का भी कोई चार्ज नहीं लगता। ये सब फ्री होते हैं। क्लासिक अकाउंट कौन सा अकाउंट होता है? क्लासिक अकाउंट होता है जिसमें आपको बैलेंस रखना होता है। कम से कम आपके खाते में पचास हजार रुपये हर समय रहना चाहिए।
क्योंकि बहुत से सैलराइड पर्सन होते हैं, घर में दो दो तीन तीन व्यक्ति काम करते हैं तो उनको ज़्यादा पैसे की ज़रूरत नहीं हो, खर्च नहीं करते हैं तो उनके खाते में पैसे पड़े रहते हैं, उनका होता है क्लासिक सैलरी अकाउंट। दूसरा होता है wealth salary account. Wealth salary account वो होता है जिसमें आप कोई भी सुविधा, वो क्लासिक अकाउंट की तरह होता है, कोई भी सुविधा आप आसानी से उसमें ले सकते हैं। आरटीजीएस हुआ और चेकबुक हुई, कार्ड हुआ, ये इनके चार्जेज आपको नहीं लगते हैं। और उसमें एक डेडिकेटेड मैनेजर बैंक प्रोवाइड आपको करता है उसमें, जो आपके अकाउंट को वो देख रेख करता है। ठीक है, ये होता है वेल्थ अकाउंट। तीसरा होता है basic saving account. Basic saving account वही होता है जो मैंने ऑर्डिनरी अकाउंट बताया था आपका, जो नॉर्मली खुलता है। लेकिन सुविधा उसमें क्या होती है? सुविधा उसमें यह होती है कि आपको ओवरड्राफ्ट वगैरह उसमें मिल जाता है। यानी आपको मान लीजिए सैलरी से ऊपर आपको पैसे की ज़रूरत पड़ गई और सैलरी आपकी खत्म हो गई, आपको दस हज़ार रुपए की ज़रूरत है तो बैंक आपको ओवरड्राफ्ट आपके सैलरी अकाउंट में दे देगा और जब सैलरी आपकी आएगी तब आपका वो एडजस्ट हो जाएगा, तो आपका काम चल गया। चौथा होता है defence salary account. Defence salary account में आपको बहुत सारी सुविधाएँ होती हैं। उसमें क्या होता है, आपको चेकबुक फ्री मिलेगी, डिमांड ड्राफ्ट अगर आप बनाएँगे तो फ्री मिलेगा। अगर आप कोई आरटीजीएस या एनईएफटी करते हैं तो आपको चार्ज नहीं लगता है। सबसे बड़ी बात है कि आपको बैंक उसमें ओवरड्राफ्ट दे देता है, सैलरी के बराबर आपको ओवरड्राफ्ट दे। मान लीजिए आपको चालीस हजार रुपये सैलरी आती है आपके हर महीने आपके अकाउंट में, और आपको चालीस हजार रुपये की अभी सख्त जरूरत है और सैलरी आप खर्च कर चुके, तो आप बैंक मैनेजर को अगर कहेंगे कि जी मेरे को ओवरड्राफ्ट की सुविधा इसमें दी जाए, तो बैंक मैनेजर आपको उसमें ओवरड्राफ्ट की सुविधा देगा और आपका डिफेंस सैलरी अकाउंट वो, और जैसे ही सैलरी आ गई आपकी, वो ओवरड्राफ्ट आपका एडजस्ट हो जाएगा। और ये जरूरी नहीं है कि आपको एक ही बार मिलेगा, जब भी आपको जरूरत पड़ेगी सैलरी से ज़्यादा पैसों की बैंक आपको उसी समय आपको देगा। चाहे महीने, चाहे आपको साल में चार बार चाहिए, दस बार चाहिए, बीस बार चाहिए, आपको बैंक ओवरड्राफ्ट दे देगा और आपका काम चल जाएगा, कहीं से लोन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, ये होता है सैलरी अकाउंट। तो ये सैलरी अकाउंट के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, लेकिन अगर इसमें, अगर आपका सैलरी किसी तरीके से, किसी वजह से आपका लगातार छह महीने तक आपकी सैलरी अगर उस अकाउंट में क्रेडिट नहीं होती है तो वो फिर आपका सैलरी अकाउंट नहीं रहता, फिर आपका वो नॉर्मल बेसिक सैलरी अकाउंट में बैंक उसको कन्वर्ट कर देता है, फिर जैसे आम पब्लिक का अकाउंट होता है वैसे ही आपका अकाउंट रहेगा। तो ये थी दोस्तों सैलरी अकाउंट के क्या फ़ायदे हैं, ये मैंने आपको आज बताया। और आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना और एक लाइक तो ज़रूर बनता है दोस्तों। धन्यवाद।